तो ऑल राइट, एपिसोड वन की स्टार्टिंग एक पीछे सीमेंट की बिल्डिंग के पास उसके ठीक नीचे सुनसान से इलाके में घूम रहे हैं। हम सभी ही दो कॉलेज के यंग स्टूडेंट्स को देखते हैं जिनके नाम पैट्रिक एंड जूलियन थे, जो कि वो दोनों ही अपने रिलेशनशिप के मैटर के बारे में कुछ बातचीत ही कर रहे थे। तो तभी ही पीट एंड जूलियन वो दोनों बात करते करते आपस में इतना ज्यादा खो गए थे कि, कि वो इस सुनसान से इलाके में बने हुए ठीक अपने सामने की तरफ दिख रहे एक खंडर से पार्क के अंदर चले जाते हैं, जहाँ पर अभी इस समय इन दोनों के अलावा इस वियर्ड से पार्क के अंदर कोई भी मौजूद नहीं था। तो तभी ही कुछ कदम चलते ही पैट्रिक एंड जूलियन को ठीक अपने सामने की तरफ एक बड़ा ही चौंका देने वाला दृश्य देखने को मिलता है कि इस पार्क के ठीक बीचों बीच, जैसा कि अभी हम सभी देख ही रहे हैं, एक व्हाइट कलर की क्रिपी सी सीढ़ी एंड गेट देखने को मिलता है, जो कि देखने में ही काफी अनसेटलिंग था। तो खैर अब इसे बिल्कुल ही होश उड़ा देने वाली चीज को देख पैट्रिक एंड जूलियन वो दोनों डर के मारे भागकर इस पार्क से निकलती ही। तो तभी ही ठीक सामने इन दोनों के रास्ते के बीच में एक लाल कपड़े पहना हुआ अजीब सा दिखने वाला काइंड ऑफ क्रीचर आ जाता है, जिसकी एक आंख फूटी हुई थी एंड वो दिखने में सरप्राइजली किसी बच्चे की तरह दिख रहा था, जो कि वो जानबूझकर पैट्रिक के आगे आकर उसको रोकने की कोशिश कर रहा था। तो इसे दिल दहला देने वाले सीन को देखते हुए पैट्रिक एंड जूलियन वो इसे क्रिपी से क्रीचर से अपनी जान बचाकर भागती ही। तो तभी ही उससे पहले वो अजीब सा दिखने वाला क्रीचर एकदम से भागकर पैट्रिक एंड जूलियन के पास आ, हाथों में पकड़े हुए स्प्लेटर से एक ही झटके में उन दोनों को मारकर ऊपर से लेकर नीचे तक उनकी बॉडीज को फाड़ते हुए कच्चा ही चबाकर खा जाता है। वेल अब आखिर में ये बच्चे जैसा क्रीचर कौन था जिसने पैट्रिक एंड जूलियन को इतनी बुरी तरीके से बीच में से फाड़ के मारा है, तो इसके बारे में तुम सभी ही अच्छे से एपिसोड में आगे चलकर ही बात करेंगे। बट अभी के लिए आप सभी ही इतना ही जान लीजिए कि आज हम सभी ही एक ऐसी one of the most TV creepy series के बारे में बात करेंगे जिसे आपने अभी तक देखा नहीं होगा। तो सीन अब सीधा उस वियर्ड इंसिडेंट के घूमकर सीधा नेक्स्ट डे एक जूई एंड एलिस नाम की सिस्टर्स के ऊपर फोकस होता है, जो कि ये दोनों ही एलोना सिटी को छोड़कर अपनी हायर स्टडीज करने के लिए केंटकी मूव ऑन हुए होते हैं, जहाँ पर सिटी के अंदर आती ही एलिस एंड जूई ने अपने लिए किराए पे किसी मार्था नाम की लेडी के यहाँ पे घर लिया होता है, जो कि इनका घर वो शॉकिंगली सिर्फ एक ब्लॉक छोड़ के उसे ही पिक्चर्स बिल्डिंग के पास बने क्रीपी से पार्क के पास ही होता है, जिसे अभी हम सभी ने थोड़ी देर पहले एपिसोड के स्टार्टिंग में देखा था। सो एनीवे से एलिस एंड जूई के मिस मार्था के घर के अंदर आती हैं, वो दोनों ही इस होल इंटायर घर को अच्छे से देखकर चेकआउट करते हैं।
तो सीन अब सीधा यहाँ से मूव होते हुए नेक्स्ट डे घूमकर फिर से एलिस के ऊपर ही फोकस होता है, जहाँ पर उसने केंटकी में आते ही अपने लिए एक सीपीएस की पार्ट टाइम जॉब ले ली थी, जो कि बेसिकली मिसिंग लोगों के बारे में पता लगाने का काम था। तो इसी ही चीज को देखते हुए एलिस का ऑब्वियसली आज जॉब का पहला दिन था एंड ये मिस्टर टोनी के साथ, जो कि इसके कलीग थे, एलिस वो उनके साथ कार में बैठकर किसी तानिया नाम की लड़की के घर पे, जिनकी लास्ट नाइट जूलियन नाम की लड़की, जो कि वो और कोई नहीं बल्कि सरप्राइजली एपिसोड के स्टार्टिंग में पैट्रिक के साथ घूमने वाली लड़की ही होती है, जिसे हम सभी नहीं बहुत ही अच्छे से देखा था, बस उसकी ही मिसिंग की रिपोर्ट के लिए एलिस एंड टोनी वो भी मिसेस तानिया के घर पे जा रहे थे। तो जहाँ पर जैसे तैसे तानिया के घर पे आती ही टोनी वो उनसे उनकी बेटी जूलियन के बारे में कुछ बातचीत ही कर रहे थे। तो तभी ही उससे ही वक्त हम सभी ही एलिस के ठीक पीछे बनी हुई दीवार के अंदर एक क्रीपी से दिखने वाले छोटे से बच्चे को देखते हैं, जो कि वो और कोई नहीं बल्कि वही फुटी आँख वाला क्रीचर ही होता है। वो बच्चा बड़े ही अजीबो ढंग से शॉकिंगली दीवार को चाट रहा था। तो जहाँ पर उसके ऐसे दीवार के चाटते ही दीवार के ठीक सामने ही बैठी हुई एलिस को अचानक से अपनी पीठ की तरफ ऐसा फील हो रहा था कि कोई उसकी पीठ को चाट रहा हो। तो जिधर इस वियर्ड से फीलिंग को महसूस करते हुए एलिस वो तुरंत ही खड़ी होकर तानिया एंड टोनी को बिना इस मैटर के बारे में बताए अपने पास में ही बनी हुई दीवार के पास जाकर उस वियर्ड इंसिडेंट के बारे में कुछ देखकर पता ही करती। तो तभी ही एलिस को एक कमरे के अंदर उसे ही दीवार के ठीक पीछे एक बड़ा सा हॉल देखने को मिलता है, जिसके अंदर से शॉकिंगली किसी बच्चे की हंसने की आवाज आ रही थी, जो कि सुनने में ही काफी क्रीपी साउंड कर रही थी। तो जहाँ पर इस आवाज को सुन एलिस वो अंदर से बुरी तरीके से डरकर तुरंत ही टोनी को अपने पास आने के लिए कहती हैं। तो जिधर एलिस एंड टोनी वो दोनों मिलकर दीवार में हो रहे उस हॉल को देख अंदर झांक कर कुछ देखते ही तो तभी ही उससे पहले इस कमरे का गेट वो अपने आप ही बंद हो जाता है। तो इस चौंका देने वाले दृश्य को देखते हुए एलिस एंड टोनी वो दोनों मिलकर जैसे तैसे गेट को खोलती ही हैं। तो तभी ही उससे ही वक्त मिसेस तानिया, जैसा कि अभी हम सभी देख ही रहे हैं, वो अचानक से अपने घर से ही एकदम से गायब ही हो जाती हैं। वेल अब आखिर में मिसेस तानिया वो अपने आप ही कहाँ पर गायब हो गई हैं, तो इस बारे में तुम सभी को एपिसोड टू के अंदर ही देखकर अच्छे से पता चलेगा। बट अभी के लिए आप सभी ही इतना ही जान लीजिए कि मिसेस तानिया वह पर जिंदा न रहकर उनका एक बड़ा ही टेस्टी बटर चिकन बन चुका है। तो खैर अब सीन सीधा रात की ओर मिसेस मार्था के घर एलिस एंड जूई के ऊपर फोकस होता है, जहाँ पर एलिस वो जूई से आज सुबह हुए तानिया के उस अजीबो गरीब इंसिडेंट के बारे में इससे बात कर रही थी। तो जिधर पास में ही बैठी हुई जूई वो एलिस की न बातों को सुनते हुए उसको अभी और इससे ही वक्त मिसेस तानिया के घर पे चलने के लिए कहती हैं, ये देखने के लिए कि, कि वो खुद से कहाँ पर गायब हो गई हैं। तो जिधर एलिस एंड जूई वो दोनों मिलकर कार में बैठकर जैसे तैसे तानिया के घर पे आ जाते हैं।
But unfortunately Alice and Joey को पूरे घर की छानबीन करने पर भी मिसेस तानिया कहीं पर भी नहीं मिलती। तो इस काइंड ऑफ फ्रस्ट्रेटिंग सीन को देखते हुए जुई वो थोड़ा सा रिलैक्स होने के लिए खिड़की की तरफ आकर सिगरेट ही पी रही थी। तो तभी ही उसको ठीक सामने की तरफ बनी हुई झाड़ियों के अंदर वही लाल कपड़े पहना हुआ क्रीपी सा दिखने वाला फूटी आंख वाला क्रीचर देखने को मिलता है, जो कि वो बड़े ही अजीबो तरीके से खड़े होकर जुई को ही देखे जा रहा था। तो इस अनसेटलिंग से सीन को देख जुई वो एलिस को इस मैटर के बारे में बिना कुछ बताए खुद ही उस क्रीचर के पीछे एकदम से घर से बाहर निकलकर बिना कुछ सोचे समझे उसको पकड़ने के लिए चली जाती हैं। तो जहाँ पर जुई वो भागते भागते शॉकिंगली और कहीं नहीं बल्कि उससे ही क्रीपी से पार्क के अंदर आ जाती हैं, जहाँ पर वो क्रीचर ठीक अपने सामने ही बने हुए सरप्राइजली उसे ही व्हाइट कलर के गेट एंड सीढ़ी के पास आके खड़ा हो जाता है। तो खैर पीछे ही खड़ी हुई जुई वो इसे सीढ़ी एंड गेट के चौंका देने वाले सीन को देख कुछ सोच समझने की कोशिश करती। तो तभी ही ऊपर बने हुए गेट के अंदर से, जैसा कि अभी हम सभी देख ही रहे हैं, एक और बिल्कुल ही भयानक से दिखने वाला क्रीचर वो गेट से बाहर आ जाता है, जहाँ पर वो उस फुटी आंख वाले बच्चे को लेकर अपने साथ गेट के उस तरफ लेकर चले जाता है। तो जिसे इसे दिल दहला देने वाले सीन को देखते हुए जुई वो इसको देखकर अंदर से इतना ज्यादा डर गई थी कि, कि उसको एक काइंड ऑफ ट्रॉमा ही हो जाता है। तो बस अब फाइनली EPISODE 1 के एंडिंग में जुई वो जैसे तैसे अपने घर पे आती ही एलिस को लास्ट नाइट हुए उससे क्रीपी इंसिडेंट के बारे में बिना कुछ बताए डर के मारे अपने सभी ही सामान वगैरह को पैक कर सिटी को छोड़ते हुए फिर से इलिनॉय की तरफ जा रही थी। तो जहाँ पर जुई को ऐसे जाते हुए देख एलिस ये अपनी लैंड लेडी मार्था के पास जाकर जुई को रोकने के लिए इनको कहती ही। तो उससे ही वक्त एलिस की नजर वो दीवार पे लगे हुए कुछ फोटोग्राफ्स के ऊपर चली जाती हैं, जिसमें हम सभी ही एक फोटो के अंदर किसी पिक्चर्स नाम की फैमिली को देखते हैं। तो जिन्हें देख जुई वो इनके बारे में मिसेस मार्था से ही पूछती हैं जानने के लिए कि ये लोग कौन थे। तो जहाँ पर पीछे बैठे हुए मार्था वो जुई को एक बड़ी ही हैरान कर देने वाली बात बताते हुए कहती है कि, कि ये होल इंटायर पिक्चर्स फैमिली आज से ठीक 50 साल पहले पिक्चर्स मीट की बिल्डिंग के अंदर, जिसे हम सभी ने ही एपिसोड के स्टार्टिंग में देखा था, जो कि वो बिल्डिंग फोटो के बीच में खड़े हुए जोसेफ पिच की होती हैं, उनकी और उनकी पूरी फैमिली की बिल्डिंग के अंदर आग लग जाने से ये सभी ही लोग अनफॉर्चुनेटली उसके अंदर जल के मर गए थे। तो बस अब इसे ही बीच हम सभी ही जुई को एक छोटे से बस स्टैंड के पास बैठा हुआ देखते हैं, जहाँ पर वो अपनी बस के आने का ही वेट कर रही थी। तो तभी ही उससे ही बीच हम सभी ही शॉकिंगली जुई के पास एक बूढ़े से आदमी को देखते हैं, जो कि वो और कोई नहीं बल्कि आज से ठीक 50 साल पहले मरे हुए मिस्टर जोसेफ पिच होते हैं, जो कि वो जुई को अपने साथ अपने घर चलने के लिए कहते हैं।
और बस इसे ही अनएक्सपेक्टिंग एंडिंग के साथ हमारा ये EPISODE 1 एक बड़े ही कॉम्प्लिकेटेड वे में फिलहाल के लिए ठीक इधर ही एंड हो जाता है। And right from that moment series के EPISODE 2 के लिए शुरू हो जाएगा, जिसके अंदर हम सभी ही EPISODE 1 के जितने भी डाउट्स हैं वो सभी ही हमारे नेक्स्ट EPISODE के अंदर अपना भी ही देखकर क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि अभी एट द मोमेंट कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। तो वेल दोस्तों, यही थी CHANNEL ZERO EPISODE 1 की एक्सप्लेनेशन एंड आई होप आप सभी को ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना और वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने आने वाले वीडियो में ऐसे ही और मूवीज के एक्सप्लेनेशन लेकर आता रहूंगा। तो तब तक के लिए take care and peace out.